ठाकुरदास बंग का जीवन परिचय। ठाकुरदास बंग गांधीवादी दार्शनिक एवं अर्थशास्त्री थे। उन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भूमिका निभाई थी। वे खादी तथा सर्वोदय आंदोलनों में सक्रिय रहे। ठाकुरदास बंग का जन्म 1917 में महाराष्ट्र के अमरावती जिले के गनोरी गांव में हुआ था और वे महात्मा गांधी के एक सहयोगी द्वारा शुरू किए गए कॉलेज में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर बन गए। वे वर्धा जिले में रहते थे, जो गांधी के आश्रम सेवाग्राम से कुछ मील दूर था। उन्होंने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया और दो साल तक जेल में रहे। उन्होंने इसे भारत में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ लड़ने के लिए छात्रों को तैयार करने का अपना सबसे बड़ा अवसर माना। अमेरिका में अर्थशास्त्री के रूप में अपना करियर बनाने का फैसला करने पर बंग महात्मा गांधी से आशीर्वाद लेना चाहते थे। आश्रम में आने का कारण बताते हुए गांधी ने केवल एक वाक्य कहा, यदि आप अर्थशास्त्र का अध्ययन करना चाहते हैं तो अमेरिका मत जाइए, भारत के गांवों में जाइए। गांधी के साथ इस मुलाकात ने उनके जीवन को पूरी तरह से बदल दिया और उन्होंने अपने छात्रों के साथ गांवों में किसानों की तरह रहकर उनके अर्थशास्त्र का अध्ययन करना शुरू कर दिया। भारत में रहकर ग्राम अर्थशास्त्र का अध्ययन करने का निर्णय लेने के बाद वे भूदान भूमिहीनों को भूमिदान, ग्रामदान ग्राम समुदाय जैसे आंदोलनों में शामिल हुए। जयप्रकाश नारायण के अनुयायी होने के कारण वे देश भर के अन्य प्रमुख नेताओं के साथ सर्वोदय आंदोलन में शामिल हुए। वे उन्नीस सौ बासठ में चीन भारत युद्ध में अहिंसक प्रतिरोध की पेशकश करने के लिए नारायण के साथ भी थे। ठाकुरदास बंग एक भारतीय गांधीवादी दार्शनिक और गांधीवादी अर्थशास्त्री थे। वे भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल थे। उन्होंने पचानवे वर्ष की आयु में भी गांधीवाद, गांधीवादी दर्शन, गांधीवादी अध्ययन का अभ्यास किया और अभय एवं रानी बंग ने search society for education, action and research in community health की स्थापना की। गढ़चिरौली में एक गैर लाभकारी संगठन जो ग्रामीण स्वास्थ्य सेवा और अनुसंधान में शामिल है। ठाकुरदास बंग को उन्नीस सौ बानवे में रचनात्मक कार्य की श्रेणी में जमनालाल बजाज पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्हें ये पुरस्कार भारत के दसवें राष्ट्रपति के आर नारायणन से मिला था। उन्हें 2012 नागभूषण के लिए चुना गया था और जनवरी 2013 में सामाजिक कार्य के लिए Maharashtra foundation lifetime achievement award से सम्मानित किया गया।
ठाकुरदास बंग की मृत्यु 27 जनवरी 2013 को वर्धा, महाराष्ट्र में हुआ।